CI-कॉन्स्टेबल की पुलिस वालों ने ही हनी ट्रैप में फंसाया। महिला के साथ मिलाकर अश्लील वीडियो एक करोड़ से ज्यादा वसूले। एक हैड कॉन्स्टेबल निलंबित। डीग जिले के कुम्हेर थाना अधिकारी महेंद्र कुमार राठी और जयपुर जिले के जोबनेर थाने के कॉन्स्टेबल रोहिताश रैगर को हनी ट्रैप में फंसाकर एक करोड़ से ज्यादा वसूल गए। पड़ताल में सामने आया कि इस पूरे गिरोह में दो पुलिस कर्मचारी भी शामिल हैं। कुम्हेर के हेड कॉन्स्टेबल गंगाधर और खोह थाना भरतपुर थाने के कॉन्स्टेबल विनोद कुमार को हिरासत में लिया गया है। इस गिरोह की सरगना महिला है, जिसे मंगलवार को गिरफ्तार किया गया था। पीड़ित पुलिस कर्मचारी ने अलवर शहर के अरावली विहार थाने में सोमवार को अलग-अलग मुकदमा दर्ज कराया था। डीग एसपी बृजेश ज्योति उपाध्याय ने शाम को कुम्हेर के हेड कॉन्स्टेबल गंगाधर को सस्पेंड कर दिया। अरावली विहार अलवर थाना अधिकारी पवन चौबे ने बताया, इस मामले में सरगना महिला सहित आठ लोगों की गिरफ्तारी हो चुकी है। महिला भरतपुर के डीग की रहने वाली है। हाल में अलवर के अरावली विहार थाना क्षेत्र में रहती थी। दो पुलिस कर्मचारी भी आरोपी हैं। अरावली विहार थाना अधिकारी पवन चौबे ने बताया कि गिरोह में कुम्हेर के हेड कॉन्स्टेबल गंगाधर और खोह थाने के कॉन्स्टेबल विनोद कुमार का नाम सामने आने पर दोनों को हिरासत में लिया गया है। हनी ट्रैप के मामले में दर्ज मामले में दोनों को भी आरोपी माना गया है। कॉन्स्टेबल के मकान से चलता था गिरोह। पूछताछ में सामने आया कि कॉन्स्टेबल विनोद कुमार का एक मकान अलवर शहर में है। उसने मकान महिला को दिया हुआ था। इस घर से ही गिरोह काम कर रहा था। महिला और गिरोह के बाकी लोगों को यही से पकड़ा गया था। एक अन्य शिकायतकर्ता भी सामने आया है, उसे मामले में भी जांच जारी है। गिरोह में यह शामिल है। गिरोह में सरगना रानी रेप पीड़ित होने के कारण नाम काल्पनिक दिया जा रहा है। संगीता, दिगंबर, पूजा, उषा और विनोद सहित कुल आठ लोग शामिल हैं। गिरोह की तीन महिलाओं ने करीब सात अलग-अलग मुकदमे दर्ज करा रखे हैं। रानी ने पति से तलाक लिया हुआ है। उसने पति के खिलाफ भी मुकदमा दर्ज करा रखा है। आरोपी महिला बोली, अत्याचार हो रहा है। अरावली थाना पुलिस बुधवार सुबह गिरोह की सरगना महिला को थाने से बाहर लेकर गई। इस दौरान मीडिया को देखकर महिला बोलने लगी कि उसको फंसाया गया है, उन पर अत्याचार हो रहा है। पुलिस महिला को पूछताछ के लिए कहां लेकर गई, इस बारे में कुछ भी नहीं बताया जा रहा है। सीआईए और कांस्टेबल से भी एक करोड़ से ज्यादा वसूले हैं।
अरावली विहार थाना में 6 जनवरी को सीआईए और कांस्टेबल ने अलग-अलग मुकदमा दर्ज कराया था। कांस्टेबल ने रिपोर्ट में बताया था कि महिला से 2022 में मुलाकात हुई थी। परिवार के बच्चों को गाइड करने और नया मकान खरीदने के मामले में सलाह देने के नाम पर उसे जयपुर से अलवर बुलाया था। यहां आने पर नशीला पदार्थ खिलाकर उसके अश्लील फोटो व वीडियो बना लिए। इसके बाद धमकी देकर पाँच लाख रुपए कैश और करीब छः लाख रुपए ऑनलाइन हड़प लिए। बार बार वीडियो और फोटो वायरल करने की धमकी देकर रकम वसूली गई। इसी तरह सीआईए से नब्बे लाख रुपए और जिसे करीब पचास लाख रुपए ऑनलाइन खातों में डलवाए हैं। यह पैसा उधार लेकर दिया गया, इसकी रिकॉर्ड भी थाने में दिया गया है।